नमस्कार बहुत स्वागत है आपका नियोस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ कवीता पांडे मध्य प्रदेश में मंत्री मंदल विस्तार के बाद अब विभाग बटवारे को लेकर बड़ा मामना अटग्या है भाजपा के मंत्री और सिंधिया खेमे के मंत्रियों को विभाग दिये जाने को लेकर खीच तान चल रही है इस सबीचे पूर्व मंत्री और वरिष्ट कॉंग्रेस विधायक PC शर्मा ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि भाजपा को डर है कि कहीं सिंधिया खेमे के विधायक पल्टी न मार जाए इसलिए उन्हें मलाईदार विभाग दिये जा रहे है PC शर्मा ने शनिवार को मीडिया से बाचित करते हुए विभागों के बटवारे को लेकर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि शिवराज सरकार में विभाग की रसा कसी चल रही है दल बदल कर सत्ता परिवर्तन क्या गया है उन्होंने तंच कसते हुए कहा कि विधायक पल्टी न मारे इसले सिंध्या खेमे का मलाईदार में भाग दे जा रहा है इसके अलावा पीसी शर्मा ने आरोप लगाते हुए कहा कि 14 मंत्री विधायक भी नहीं है जिनको उपर मामले दर्ज है लेकिन अब सत्ता में आने के बाद इनके खिलाफ मामले दर्ज भी नहीं हो सकेंगे एकोनॉमिक अपराधों की फेहरिष्ट अब देखने को मिलेगी कुरोना की तरफ किसी का कोई ध्यान नहीं है मोबाल से तारिक खान की रिपॉर्ट एक जो पोस्ट थी उसके उपर और रोच अवैद उत्खनन कमलनाज जी ने बैन लगाया था कि नर्मदाज जी में मशीन नहीं चलेगी वो मशीने चलने ही अभी आज की तारिकों चलने ही इसके आ रहे हैं वीडियो तो यह सत्ता के लिए पुरा गड़बंदन हुआ है और सत्ता में आकर इस तरह की जो अपराद जो एककोनामिक अपराद उसकी फैरिस दिखेगी आपको चाहिए और दूसरी तरफ करोना पर कोई धियान नहीं दे रहा है करोना में चार डैथ फिरो गई महमत देश में आ जाया कि इन दौर में आकड़े गलत बताए गए और एक अस्पताल का डॉक्टर और पूरे लोग उसमें संक्रमन में आ गए करोना के करोना की तरफ ध्यान नहीं है करोना के के केसिस लगातार बलते जा रहे हैं देश की बा तो अपना इलाज कराई बाकी सरकार का करोना से कोई लेना देना नहीं इस पर पूरी तरह से ध्यान अटा दिया कहीं सोशल डिस्टेंसिंग नहीं देखने को मिल लगी है कहीं जो लॉक्डाउन अनलॉक्डाउन टू के जो नियम बनाए हैं उनका और सब चीज़ खोल दी लेकिन जो मैंने जिसाब पहले बताया कि जिम भाई जहां अगर जिम में यह कहा जाता है कि आजमी की इम्निटी बढ़े यह तो जिम से बढ़ेगी ना जो पहले खोलना चाहिए उसको भी तो खोला नहीं है इसलिए मेरी मांग है कि उनको भी खोला जाए अप फिर एक बार मांग करा हूं मैं जो बार बार का रोड पे गारी चली नहीं वो तीन मेने का रोड टेक्स लागडाउन का माफ होना चाहिए जो फिक्स चार्जेज बजली के होते हैं वो माफ होना चाहिए क्योंकि संस्थान बंद थे दुकान बंद थी और लागडाउन पिरेट की जो मां में रोजगार नहीं है ये लगातार मांग में करते आ रहा हूं और जिम खोले जाएं ये हमारी मां में तो आप देखते रहें न्यूस 29 इंडिया एक देश सादे प्रदेश